म्यूजिक कंपोजर ने कौन सी सलाह दी डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद को? क्यों केआरके ने फिल्म को दिया श्राप? किसने बनाए फिल्म के पोस्टर्स? कमाल राशिद खान ने Fighter Film को श्राप दे दिया है। केआरके ने जो कहा है Fighter Film को लेकर, वो अगर कोई भी सुनेगा तो उसे जरूर गुस्सा आएगा। केआरके ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो जानते हैं कि Fighter Film फ्लॉप होने वाली है और ऐसा वो दावा कर रहे हैं क्योंकि उनका कहना है कि Fighter Film के मेकर्स जानबूझकर फिल्म की तारीफ कर रहे हैं और वो अपनी फिल्म में फिर से वही सब एक्शन सीन्स दिखाकर ऑडियंस के इमोशंस के साथ खेलना चाहते हैं, इसलिए केआरके ने फिल्म को फ्लॉप होने का श्राप दे दिया है। जी हाँ दोस्तों, जब केआरके के इस बयान को लेकर Fighter Film के मेकर से पूछा गया तो उन्होंने बस यही कहा था कि उन्हें इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता कि केआरके क्या बोलते हैं फिल्म के बारे में और क्या नहीं। जब से Fighter Film की अनाउंसमेंट हुई तो ऑडियंस तो जैसे दीवानी हो गई। उन्होंने एक्साइटमेंट में आकर ऋतिक के कई सारे पोस्टर्स बना दिए Fighter Film से रिलेटेड। ऑडियंस hrithik roshan को फिर से डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद के साथ काम करते हुए देखने के लिए इतनी एक्साइटेड है कि वो और एक छोटी सी छोटी चीज़ों को ट्राई करके खुद को तसल्ली दे रहे हैं कि फिल्म में ऋतिक ऐसे दिख सकते हैं या वैसे दिख सकते हैं। जब ऋतिक को ये पता चला कि ऑडियंस उनके प्यार में उनके लिए पोस्टर्स बना रहे हैं तो hrithik roshan को ये बात जानकर बहुत खुश हुई कि आज भी ऑडियंस उन्हें उतना ही प्यार करते हैं जितना प्यार पहले किया करते थे। यहाँ तक कि Fighter Film के डायरेक्टर यानी सिद्धार्थ आनंद का कहना है कि उन्होंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि ऑडियंस Fighter Film का इतना बेसब्री से इंतजार कर रही है। ये तो सभी जानते हैं कि Fighter Film में पांच गाने हैं, लेकिन ये बात काफी कम लोग जानते हैं कि ये आइडिया फिल्म के म्यूजिक कंपोजर विशाल ददलानी और शेखर ने फिल्म के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद को दिया था। सिद्धार्थ को पहले लगा था कि एक्शन फिल्म में इतने सारे गाने देना फिल्म के लिए कोई नेगेटिव पॉइंट न साबित हो, लेकिन जब विशाल और शेखर ने सिद्धार्थ से कहा कि उन पांच गानों में एक गाना सैड सॉन्ग भी होगा जो ऑडियंस को इम्प्रेस करेगा, तब जाकर सिद्धार्थ मान गए फिल्म में पांच गाने रखने के लिए। सिद्धार्थ ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि उन्होंने सैड सॉन्ग के लिरिक्स पढ़े भी थे और उन्हें यकीन है कि ऑडियंस को फिल्म का सैड सॉन्ग बहुत पसंद आएगा और उन्हें कनेक्टेड फील होगा। अब देखना ये होगा कि सिद्धार्थ का ये एक्सपेरिमेंट उन्हें क्या रिजल्ट देता है फिल्म की रिलीज होने के बाद। तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हो Fighter Film को लेकर, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।